तो दोस्तों ये है पार्ट 24 लिखा है बुक में, लेकिन हमारे हिसाब से जो हमने सीरीज़ बनाई है 23 लेसन है ये, है ना, क्योंकि किसी एक लेसन में हमने डबल भी लिख दिया है, तो बहरहाल डबल भी हमने रिकॉर्ड कर दिया है। तो कहने का मतलब ये है कि देखिए ये लिखा है 21, उससे पहले हो सकता है, उम्मीद है मैं यही करूँगा कि आपने सारी वीडियोस देखी होंगी, है ना, क्योंकि ये बुक है हिंदी से उर्दू सीखने की और इसका लिंक जो पीडीएफ डाउनलोड करने का, क्योंकि ये बुक ऑनलाइन नहीं मिलेगी गाइज़ आपको, तो इसका पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए मैं इसका लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। और इस बुक का नाम भी है urdu Shikshak, ठीक है। बहुत से लोग पूछते भी हैं, बुक को देख भी रहे होते हैं, डिस्क्रिप्शन भी चेक करते हैं, उसमें लिखा भी रहता है, फिर भी पूछते हैं कि बुक का नाम क्या है। आ, हो सकता है अभी नए नए हों वो लोग। बहरहाल कहने का मतलब यह है कि उर्दू में लिखो, यानी इसको उर्दू में लिखना है, है ना। तो अब मैं जो है आप देखेंगे स्क्रीन पर मैं लिखता जाऊंगा फटाफट से फटाफट से, ठीक है। तो ये है, मैं बोलता हूँ और फिर लिखता हूँ और आप इसको उतारिएगा। सड़क पर मत चलो, स्क्रीन पर देख सकते हैं मैंने लिखा है सड़क पर मत चलो, ठीक है। अगला है नर्म रोटी खाओ, नर्म रोटी खाओ। तो इसमें क्या है, एक चीज़ बताऊं कि अभी से आपको क्या करना है, पहले स्नैपशॉट ले लीजिए, है ना। ये एक ले लिया स्नैपशॉट, बिल्कुल। उसके बाद गाइस यहाँ सब यहाँ तक है ना स्नैपशॉट। उसके बाद गाइस ये स्नैपशॉट ले लीजिए। अभी क्या करना है आपको, वैसे मैंने एक ही बताया अभी, अभी क्या करना है कि इसको आप वीडियो को पॉज करिए अभी और इसको लिखिए। स्नैपशॉट लेने के बाद इसको लिखिए अपने उर्दू में, क्योंकि ये पता चलेगा कि आपको अभी उर्दू कितनी सीखें कितनी नहीं सीखें। उसके बाद आप मैच कीजिएगा जो मैं स्क्रीन पर लिख के लिख के बता रहा हूँ, ठीक है। तो पहले तो बता दिया मैंने, उसके बाद देखिए नर्म रोटी खाओ, ठीक है। सो दोस्तों अगला है बर्फ़ का पानी लाओ। अब अगला है ये बड़ी काफ आएगा, का के नीचे यहाँ पे पॉइंट है तो ये काफ हो जाता है। कमर, कमर अच्छा लड़का है, है ना, कमर किसके नाम है, कोई बच्चा होगा। उसके बाद अगला देख सकते हैं तख्ती, ये खे खा जो है ना इसके नीचे पॉइंट है तो ये खे हो गया, खे, खा और खा ये दोनों फर्क होता है इसमें आवाज़ में, है ना। तो ये पढ़ेंगे तख्ती पर कलम से लिखो, यहाँ पे भी का है बड़ी काफ, कलम से लिखो। एक साथ सफ़र करो, एक साथ सफ़र करो। तो देख सकते हैं लिखता भी जा रहा हूँ साथ साथ। तितर बितर ना हो, ठीक है, तितर बितर ना हो, देख सकते हैं उर्दू में साथ साथ लिखते भी जा रहा हूँ मैं। अगला है हवस करना बुरा है। तो देखिए लिखा है हमने फिर से उर्दू में इसको, क्योंकि ये उर्दू में लिखना है, हवस करना बुरा है, हवस करना बुरा है, ठीक है। उसके बाद गाइस शक्कर की चाय बनाओ, है ना, उर्दू में भी देख सकते हैं शक्कर की चाय बनाओ।
मेहनत का फल अच्छा होता है। देखिए उर्दू में, मेहनत का फल अच्छा होता है, ठीक है। यहाँ है खुदा के आगे झुको, देख सकते हैं लिखा है खुदा के आगे झुको, खुदा के आगे झुको। उस्ताद की बात गौर से सुनो, उस्ताद की बात गौर से सुनो, ठीक है। अगला है शौक से पढ़ो, जो कुछ पढ़ो उसको समझो। तो ये बहुत ज़रूरी बात है और ये सच भी है, ठीक है, तभी तो आपको याद होगा। देखिए शौक से पढ़ो, जो कुछ पढ़ो उसको समझो। अगला है गाइस, स्कूल से मत भागो, स्कूल से मत भागो। किताब को मत फाड़ो, किताब को मत फाड़ो। घर का काम करो, घर का काम करो। किसी को बुरा ना कहो, किसी को बुरा ना कहो। यह दिल्ली की शाही मस्जिद है। <clears throat> यह दिल्ली की शाही मस्जिद है। अगला है गाइस, जमुना नदी बह रही है। तो देख सकते हैं उर्दू में लिखा है जमुना नदी बह रही है, ठीक है, तो ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। उसके बाद देखिए अगला है, किसी को बुरा बात ना कहो। <laughs> किसी को बुरी बात ना कहो। तो उर्दू में देखिए लिखा है किसी को बुरी बात ना कहो। सड़ी चीज़ मत खाओ। देख सकते हैं उर्दू में सड़ी चीज़ मत खाओ, ठीक है। तो दोस्तों ये कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपके लिए, समझ सकते हैं आप, ठीक है। उसके बाद देखिए घड़ी चल रही है, तो उर्दू में देखिए घड़ी चल रही है। उसके बाद गाइस आगे देखिए सदी एक सौ साल की होती है। तो उर्दू में लिखा है सदी एक सौ साल की होती है। देखिए इसमें क्या है, सदी बोलते हैं, दहाई बोलते हैं दस साल को, सदी बोलते हैं सौ साल को, ठीक है। ये एक नाम है, नाउन है। अगला है, अगला है दोस्तों, गंदी गली में ना जाओ, ठीक है। तो हमारे यहाँ तो ज़्यादातर गलियाँ ही गंदी हैं, क्या किया जाए। गंदी गली में ना जाओ यानी कोई अपने घर पे ना जाए, कितनी गलत बात है यार ये। खैर कोई बात नहीं, हमने जो पढ़ना था वो पढ़ दिया। छड़ी को उठा लो, छड़ी को उठा लो।
तो हमारी गली में तो लोग गंदे नहीं करते हैं, लेकिन गवर्नमेंट ने रोड ही नहीं बनाया, ना ही यहाँ पे कूड़ादान है। Even though I have written application for this but no reply. शाख में कली लगी है, शाख में कली लगी है, ठीक है, समझ सकते हैं गाइस बहुत ही ज़्यादा अच्छे से। उसके बाद है किताब को साफ रखो, देख सकते हैं आप, किताब को साफ रखो। और आखिरी है बदी से हमेशा दूर रहो। बदी बोलते हैं बुराई, नेकी, नेकी का उल्टा बदी। तो देख सकते हैं उर्दू में लिखा है बदी से हमेशा दूर रहो, ठीक है। तो गाइस आज इतनी ही, और इसका पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाएं, नीचे जाएं, जो एरो करके है डिस्क्रिप्शन जैसे आता है उसमें आप लिंक मिलेगा, लिंक से आप वीडियो को डाउनलोड कर लें, ठीक है। नेक्स्ट टाइम बताएंगे next chapter lesson number twenty four, ठीक है। चलिए फिर आज की कहानी इतनी ही।
तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई। वीडियो इसी तरह से और भी वीडियोस हम लाएंगे नेक्स्ट टाइम। चलिए मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।